अस्सलाम वालेकुम everyone, my name is Haider Ali, I am from Red Box Real Estate. नाज़रीन, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तो नाज़रीन, मैं आपको आज बताता चलूँ कि हम जो अब मार्केट में देखते आ रहे हैं कि हम कॉमन मिस्टेक कर जाते हैं घर ख़रीदते वक्त। तो घर ख़रीदते वक्त हम पहली मिस्टेक कर जाते हैं, हम अपनी गुंजाइश, अपनी जेब को देखते हुए आगे बढ़ें। बहुत बेसिक पॉइंट में एक ये भी यही आता है कि आप सुनते आ रहे हैं कि हम घर जब ख़रीदते हैं, हम या तो लो Budget पे जाते हैं या हाई Budget में जाते हैं। लेकिन एक घर ख़रीदते वक्त हमें ये ज़रूर ध्यान में रखना चाहिए कि हमारी जो अमाउंट है एक घर ख़रीदने के लिए, एक वो मिडिल रेंज में हो। मिडिल रेंज में इसलिए क्योंकि फिर आपके जो एक्सपेंसेस हैं, आपके जो अलाउंस हैं, वो सारा आपने आगे भी डिवाइड करना होता है। आप जल्दी में आप फ़ैसला तो कर लेते हैं एक अच्छा, लेकिन बाद में कुछ ही मंथ्स बाद या कुछ ही टाइम बाद आपको एहसास होता है कि मैंने जो है अपनी रेंज से, अपनी Budget से थोड़ा आउट हो गया। तो नाज़रीन, ये जो है मिस्टेक पहले आती है कि आपने एक Budget प्लान करना होता है कि आपके लिए क्या परफेक्ट है और क्या आपके अलाउंसेस अलाउ करते हैं आपको उस घर को तैयार करने में या रेजिडेंस करने में। तो नाज़रीन, इसी के बाद हम देखते हैं Savings जो हैं हम अपनी पूरी लगा देते हैं। तो ये हमारा दूसरा पॉइंट था कि आपकी जो Savings हैं, जब आप एक घर लेते हैं या घर बनाते हैं, आपको अपनी Saving को सिक्योर रखना होता है। Saving सिक्योर इसलिए होती है कि आप देखते हैं जब आप अपने घर पे रेजिडेंस करते हैं, उसके बाद आपके अलाउंसेस बढ़ते हैं, आप यूटिलिटीज़ बिल भी देखते हैं, आपको अपने बच्चों का एजुकेशनल सारी चीज़ें, ये सारा कंटिन्यू रखना होता है। तो आपको अपनी Savings को डिवाइड करना होता है एक घर ख़रीदते वक्त कि आप अपनी सारी investment एक जगह पर ना लगा दें। इसी के साथ चलते हुए मैं आपको एक और पॉइंट बताता चलूँ कि स्पेंडिंग ऑल the Savings, हम लोग अपनी Savings को सारा एक्सपेंड कर देते हैं एक घर खरीदते वक्त या घर बनाते वक्त। Savings इसलिए ज़रूरी है, जब आप अपनी Savings रखते हैं घर बनाने के लिए तो उसमें से आपको कुछ अमाउंट अपने लिए होल्ड करनी होती है। जब आप घर पे मूव होते हैं, आपको वहाँ की यूटिलिटीज़ देखनी होती हैं, आपको अपने जो है अखराजात को बराबर करना होता है, ग्रॉसरी हो गई, तो वो Savings में काउंट होती हैं। क्योंकि फिर जब आपके बच्चे हैं उनके स्कूल्स के बिल्स हो गए, तो ये आपकी Savings में काउंट होता है। आप सारी Savings अपनी एक property में नहीं लगा सकते। तो नाज़रीन, आपको इसके साथ साथ बताता चलूँ, हमारा तीसरा पॉइंट था ओवरलुक हाउस Inspection. तो आप जब एक घर ख़रीदते हैं तो आपको उसकी Inspection बहुत ज़रूरी होती है। वो ज़रूरी इसलिए है कि, कि आप देखते हैं कि आजकल की डेज़ में आप सुनते हुए आ रहे हैं कि आपकी property लीगल है, इनलीगल है। हम जल्दबाजी में ये सारी चीज़ें क्रॉस चेक करना भूल जाते हैं। जहां हमारे इदारे हैं, आप ऑनलाइन इनके लिंक्स पे भी जाके चेक कर सकते हैं कि ये S G A, S B C A से अप्रूव्ड है कि नहीं। तो ये बेसिक चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं जो आप एक घर बनाते वक्त या ख़रीदते वक्त आप देखते हैं कि मैंने अपनी property को पूरी तरीके से तहकीकात करनी है। तो नाज़रीन, आपको इसी के साथ चलते चलते आपको एक और बात बताता चलूँ कि हम जो है बीइंग टू पिकी होते हैं। तो आप जब पिक करते हैं ना कि घर खरीदते वक्त मुझे ये ये चीज़ें, ये ये अमेनिटीज़ चाहिए, तो उसमें बेसिक पॉइंट हम भूल जाते हैं। बेसिक पॉइंट ये होता है, जब आप एक घर लेते हैं तो आपको एक ये अवेयरनेस रखनी होती है कि आपकी जो फैमिली मेम्बर्स हैं उस घर पे रहने के लिए इतना स्पेस हो। आप जल्दबाजी में ये चीज़ें नहीं नोट करते हैं कि हमारे घर का इतना स्पेस हो कि मेरी फैमिली मेम्बर के लिए सूटेबिलिटी रहे।
तो नाज़रीन, उसके बाद आप देखते हैं आपको कार पार्किंग एरिया होना चाहिए। जल्दबाजी में हम अपनी रोड की डायमेंशंस, पार्किंग एरिया ये सब मिस कर जाते हैं, तो ये एक मिस्टेक्स पर आती हैं जो आपकी नीड्स हैं। तो ये नीड्स पर आप देखते हैं आपके अतराफ़ पर घर के साथ में आपके बच्चों का स्कूल भी करीब हो, बस स्टॉप हो, ये हम मिस आउट करते हैं कि हमने ये मिस्टेक कर दी कि ये चीज़ हमने रिसर्च करी नहीं। तो नाज़रीन, इसी के साथ चलते चलते हमारा जो लास्ट पॉइंट था, इस पर हम आपको बताते चलें कि हम लोग जब घर ख़रीदते हैं ना, हम एक मिस्टेक करते हैं कि Real Estate एजेंट से कोऑर्डिनेट नहीं रखते। जल्दबाजी में हम जो हैं किसी के कहने में, किसी के सुनने पर हम जो है अपनी property में इन्वेस्ट कर देते हैं। जो मार्केट में आप सुनते आ रहे हैं एक Real Estate Agents की जो एक फेस है, हर जगह जो आप सुनते हैं कि वो थोड़े से फ्रॉड्स करते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको उसकी रिसर्च करनी है, कौन सा इदारा, कौन सा फर्म, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन, कौन सी Real Estate आपके लिए अच्छी है, जो एक टाइम से काम करती हुई आ रही है, परफॉर्म कर रही है, जो आपको एक बहुत अच्छी चीज़ प्रोवाइड कर सकती है। आप उनके ऊपर रिलायबल होकर, आप उनके ऊपर रिसर्च कर कर आप अपनी property बाय कर सकते हैं। तो Real Estate एजेंट से डरना, घबराना, उनसे आपने स्पेस रखना, ये आपके लिए एक बहुत बड़ी मिस्टेक है कि आप जो है उनसे आते वक्त आप ये सोचते हैं कि वो मेरे साथ फ्रॉड करेंगे या उनको कमीशन सारा डिवाइड होगा, बट आप एक एजेंट के साथ जुड़ते हैं घर ख़रीदते वक्त, तो उस पर आपके लिए ये सारी फैसिलिटीज़ जो हैं बहुत ईज़िली और बहुत आ, आसानी से आपको वो एजेंट प्रोवाइड कर सकता है विद डॉक्यूमेंटेशंस। तो नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि मेरी इस वीडियो से, मेरे इस पॉइंट से जो मिस्टेक्स के बारे में मैंने आपको डिस्क्राइब करा, आपके बड़े फ़ायदेमंद रही होगी और आपको कुछ भी नॉलेज या कुछ भी आपको मुझसे property से रिलेटेड मालूमात हासिल करनी हो तो स्क्रीन के दिए हुए नंबर पे मुझसे राब्ता करें। मेरा नाम हैदर अली, आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़। Thank you.